Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। आज मैं वीडियो में जो बात करने वाला हूं कि आज 5th August IBPS RRB PO का pre exam different shifts में संपन्न हुआ। इसके कुछ लेसन्स हैं, इसको एनालाइज करके आपके सामने रखना चाहता हूं। दरअसल बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे फ़ोन किए, उनसे बात हुई। कई स्टूडेंट्स का अच्छा एग्ज़ाम हुआ, लेकिन कई स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ। इसकी वजह क्या है और कल जो आपका एग्ज़ाम होना है और अभी जो एग्ज़ाम की सीरीज़ शुरू हुई है, आगे आने वाले दिनों में आज के एग्ज़ाम के पैटर्न में जो बदलाव दिखाई देता है वो किधर जाता है, इन्हीं बातों पर मैं बात करूंगा। सबसे पहली बात यह है कि एग्ज़ाम पैटर्न में एक ज़बरदस्त बदलाव है। अब आज की तारीख में IBPS PO pre और SBI PO pre से किसी भी हालत में IBPS RRB PO का pre exam कम स्टैंडर्ड का नहीं रह गया। बने बनाए पैटर्न को इसने चेंज किया है। डिफरेंट shifts में जो क्वेश्चंस आए हैं उनका जो स्ट्रक्चर है वो अलग-अलग रहा है। पहली बार समझ लीजिए कि डेटा सफिशिएंसी प्री में आए, ये ये बताता है कि आगे आने वाले शिफ्ट में सिर्फ यही नहीं होगा, कुछ और भी होंगे। मैंने जब स्ट्रेटजी वीडियो बनाया था तो इस ये बात कही थी कि कोई भी एरिया अब अछूता नहीं रहेगा। प्री और मेन एग्जाम में जो डिफरेंस है वो डिफरेंस सेक्शन के ख्याल से खत्म हो गया है। पहले जैसे होता था कि 2 DI आए, 15 क्वेश्चंस मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स के आए, ये 25 हो गया। नंबर सीरीज 5, क्वाड्रेटिक इक्वेशन 5 और अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज 5, यही 40 क्वेश्चंस का एक बना बनाया पैटर्न था। वो पैटर्न बदला है, ये इजी टू मॉडरेट की ओर गया है। इवन नंबर सीरीज का जो हार्डनेस है वो बढ़ा है। ज़्यादातर केसेस में रॉन्ग नंबर सीरीज प्री में पूछे गए, जबकि प्रायः ये मेन एग्जाम में पूछे जाते थे। डेटा सफिशिएंसी आया, किसी शिफ्ट में कैसलेट आया, कहीं 2 DI आए, कहीं कहीं 1 DI और कैसलेट आया, कहीं कहीं 1 DI और डेटा सफिशिएंसी आए, कहीं कहीं 3 भी आ गए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस में भी जो मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, किसी शिफ्ट में 15 आए, किसी में 12 आए।
अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज किसी में 4 आए, किसी में 5 आए, किसी में क्वाड्रेटिक इक्वेशन आया ही नहीं, यानी कोई भी सेक्शन अब बचा नहीं प्री एग्जाम में। ये बताता है कि इसका जो मेन एग्जाम होगा उसमें भी इसी तरह के बदलाव होंगे और उसके लिए आपको तैयार रहना है। ये एक बात है जो मुझे कहनी थी। दूसरी बात, जो स्टूडेंट्स ने कहा, उनकी जो समस्याएं थीं उसी को लेकर के मैं आपको अलर्ट करना चाहता हूं, कल के एग्ज़ाम के लिए भी और अगले दिन के एग्ज़ाम के लिए भी। कुछ स्टूडेंट्स ने जिन्होंने सफिशिएंट प्रैक्टिस की थी, उन्होंने अच्छा स्कोर किया और एग्ज़ाम का टेंशन वो झेल गए, बैलेंस उन्होंने बना लिया। प्रॉब्लम ये है कि जो एसबीआई का एग्ज़ाम होता है या आईबीपीएस का एग्ज़ाम होता है, उसमें सेक्शनल टाइमिंग होती है। सेक्शनल टाइमिंग के अपने फायदे और नुकसान होते हैं। यहाँ पर कंपोजिट टाइमिंग है। 45 मिनट्स में आपको क्वांट रीजनिंग दोनों बनाना है। एक तरफ जहां इसका फायदा है, दूसरी तरफ इसका नुकसान है। अगर आप पहले रीजनिंग अटेम्प्ट लेते हैं, जैसा कि स्टूडेंट्स ने लिया, और वो जल्दी जिन्होंने कर लिया उनको इसका फायदा मिला, जिन्होंने 20 मिनट्स में कर लिया उनको फायदा मिला, और बाकी 25 मिनट्स वो मैथ्स में दे करके अच्छा कर गए। लेकिन किसी कारण से किसी पजल में, किसी सेक्शन में कोई उलझ गए और उनको इसमें 25 मिनट्स लग गया, तो बाकी 20 मिनट्स में मैथ्स में वो संभाल नहीं पाए और उनका स्कोर अच्छा नहीं हुआ, दबाव आ गया। इसलिए कंपोजिट टाइमिंग का फायदा होने के साथ साथ नुकसान भी है। इस कंपोजिट टाइमिंग में आपको बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन रहने की ज़रूरत है। दरअसल जब सेक्शनल टाइमिंग होती है तो डिसिप्लिन का मतलब ही नहीं है। आपका टाइम खत्म, वो सेक्शन खत्म, अब अगला सेक्शन शुरू। इस ख्याल से आप में मैनेजेरियल कैपेसिटी कितनी है। आरआरबी ने तो प्री में ही टेस्ट लेना शुरू कर दिया है। कंपोजिट टाइमिंग का यही है कि आपको खुद टाइम मैनेजमेंट करना है। अब ऐसा है कि कुछ बहुत अच्छे स्टूडेंट्स का स्कोर उतना अच्छा नहीं रहा और वो बहुत परेशान थे। मैंने उनसे पूछा कि कहाँ कहाँ उन, उनको दिक्कतें आई। किसी को पजल ने घेर लिया, फंस गए, मैथ्स में उतना समय नहीं दे पाए। किसी स्टूडेंट्स के लिए मैथ के किसी सेक्शन में कभी कोई डीआई में फंस गए, कोई कैसलेट में फंस गए। मैं बार बार कहता रहा हूं कि इन जयद्रथों से उस दिन मुकाबला नहीं कीजिए, बाद में कर लेंगे, लेकिन होता नहीं है, छूटता नहीं है, आसान नहीं है। मैं इसमें दोष नहीं दे रहा हूं, ये दरअसल सफिशिएंट प्रैक्टिस से दूर होगा। तो इसमें मेरा ये कहना है कि कल के एग्जाम के लिए और अगले दिनों के एग्जाम के लिए अलर्ट हो जाइए।
हर स्टूडेंट ये सोच ले कि कौन सा चैप्टर और सेक्शन उसका स्ट्रांग है, ये सोच ले। अगर किसी का मेंसुरेशन वीक है तो मेंसुरेशन के क्वेश्चंस को छोड़ देना है, शुरू में समय मिला तो बाद में आ जाइए। अगर परमुटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी किसी का वीक है तो आजमाना नहीं है, कम से कम शुरू में। लास्ट में अगर किसी ने कैसलेट डीआई की सफिशिएंट प्रैक्टिस नहीं की है तो एग्जाम हॉल में सीखा नहीं जाता, परफॉर्म किया जाता है। अगर लास्ट में समय बचेगा तभी कैसलेट डीआई में आएंगे, नहीं तो नहीं आएंगे। आप पहले सोचिए। अफसोस होता है मुझे उन स्टूडेंट्स की जो प्लानिंग थी वो फेल कर गई, उसको लेकर के 20 भी स्कोर नहीं कर सके, 15 भी नहीं कर सके। जानते हैं ये तो सवाल है कि नंबर सीरीज है, कितनी भी खराब स्थिति हो, नंबर सीरीज है, अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज हैं, 13 टू 15 मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स हैं। मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स, अरिथमेटिक प्रॉब्लम से आप कैसे घबरा सकते हैं? ये तो चैप्टर के क्वेश्चंस है ना। कुछ चैप्टर्स 2-3 अगर आपके टफ हैं तो छोड़ दीजिए। 10-12 क्वेश्चन तो वहां से बनना चाहिए ना मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम से। 15 में 10-12 तो हर किसी से बनना चाहिए। आप मेरे स्टूडेंट्स हैं। डीआई आसान रहता है, आप आसानी से बना सकते हैं। संभव है कैसलेट में आप फ्रेम करने में सफल ना हो पा रहे हों, शायद सफिशिएंट प्रैक्टिस ना किए हों। 2 डीआई है, अगर किसी कारण से एक ना बना तो एक तो बना सकते थे। किसी भी हालत में 25 से 30 का स्कोर रहता ही रहता है खराब स्थिति में। अगर 25 से 30 का कम स्कोर रहता है तो इसका दोष पढ़ाई को नहीं है, इसका दोष टाइम मैनेजमेंट को है, क्वेश्चन के सिलेक्शन को है। हाँ, 30 से ऊपर का स्कोर करना ये चैलेंजिंग है, इसके लिए ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। दरअसल एक तरफ कॉन्सेप्ट होता है और दूसरी तरफ उसका एप्लीकेशन यानी प्रैक्टिस होता है, दोनों ही ज़रूरी है। मैं ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का विरोध करता हूं, टेस्ट का विरोध नहीं करता हूं। टेस्ट के बिना तो आप पास ही नहीं कर सकते। मैं चाहता हूं मेमोरी बेस्ड पेपर अलग अलग सेक्शन में, जैसे मैथ्स का, जैसे रीजनिंग का, जैसे इंग्लिश का, या फिर दूसरे सेक्शन का जीके का, अलग अलग दीजिए और उसमें आप देखिए कि आपसे कहां पर मिसिंग हो रहा है। आप ये देखिए, ऑनलाइन टेस्ट की जगह पर मैं ऑफलाइन टेस्ट क्यों बोलता हूं? जब आप पेपर पर, मेमोरी बेस्ड पेपर पर टेस्ट देते हैं तो आप बाद में देखते हैं कि आपने किन क्वेश्चंस को बनाया, किस मेथड से बनाया, क्यों ज्यादा समय लगा, जिन क्वेश्चंस को आपने छोड़ा क्या वो छोड़े जाने लायक क्वेश्चंस थे।
ये आप देखते हैं, एनालाइज करते हैं, उसको सुधार करते हैं, इससे सुधार आता है। जब तक टेस्ट देने के बाद उसका एनालिसिस ना हो तब तक टेस्ट देने से क्या फायदा। इसलिए एनालिसिस बहुत जरूरी है। इसीलिए ऑनलाइन की तुलना में ऑफलाइन टेस्ट देना कहीं ज़्यादा फायदेमंद है। इसके अलावा सब्जेक्ट वाइज टेस्ट देना चाहिए, उसमें भी अगर और ज़्यादा सुधार करना है तो चैप्टर वाइज टेस्ट देना चाहिए। मैं ये कहता हूँ जिनका भी एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ है वो इससे सबक लें। ये स्टार्ट हो रहा है, ये सीख दे रहा है, लेसन है, और अगले शिफ्ट में जिनका एग्ज़ाम होना है वो इसको सुधार करें, कल और नेक्स्ट वीक भी, फिर IBPS RRB clerk के एग्ज़ाम में भी इसको सुधारें। इसके अलावा वे एग्ज़ाम की पूरी श्रृंखला आनी है, खूब प्रैक्टिस कीजिए। कंसेप्ट का क्लियर होना ज़रूरी है, प्लस कंसेप्ट का एप्लीकेशन होना भी उतना ही ज़रूरी है। मैंने प्री और मेन की जो सीरीज चलाई है, सुबह में 9 बजे और दोपहर में 3 बजे, उससे एकदम जुड़े रहिए। उसका पीडीएफ लगातार दे रहा हूँ, ये आपको पास कराएगा। आज जो एग्ज़ाम हुआ है उसका मेमोरी बेस्ड पेपर करने को तो मैं कर ही कर ही सकता था, लेकिन मैं चाहता हूँ क्वेश्चन को सही ढंग से लिखा जाए, उसका ट्रांसलेशन किया जाए, इंग्लिश हिंदी दोनों में हो, इसीलिए उसको देने में थोड़ी देरी होगी, या तो आज देर रात या फिर कल सुबह फुल क्वांट पेपर में सॉल्व करके अच्छे से डिफरेंट मेथड से एक्सप्लेन करके। क्वेश्चन सिर्फ आ गए दिखा देने से कुछ नहीं होता, वो तो अवेलेबल होगा, आप कहीं भी साइट से ले लीजिए। हाउ टू सॉल्व, मेथड क्या है, किन मेथड से उसको सॉल्व करना चाहिए था, क्वेश्चंस को कैसे लेना चाहिए था, ये सीखने के लिए मैं मेमोरी बेस्ड पेपर सॉल्व करता हूं। तो जल्दी ही फुल क्वांट पेपर के मेमोरी बेस्ड सेट के साथ आपके सामने आऊंगा। कॉन्फिडेंस रखिए, अच्छा करेंगे आप। लगातार पढ़ने की ओर कंसंट्रेट कीजिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। All the best.